नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र महाभाष्य की इस कक्षा में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। पिछले पाठ में हम लोगों ने सिद्धे शब्दार्थ संबंधे यहाँ पर नित्य शब्द के विषय में मैंने सिद्ध शब्द का अर्थ नित्य है कि नहीं, इस विषय में बहुत अच्छे से विचार किया था और निर्णय ये निकला था कि सिद्ध शब्द का अर्थ क्या है, नित्य। कोई कहे कि नित्य का ही प्रयोग कर देते तो इसका उत्तर भी दिया था कि नित्य का प्रयोग करेंगे तो नित्य शब्द भी आभीक्षण अर्थ में, बाहुल्य अर्थ में होता है। तो बाहुल्य अर्थ में होने के कारण कहीं बाहुल्य अर्थ न ले लिया जाए, इसलिए व्याख्यान तो करना ही पड़ेगा नित्य का कि सिद्ध शब्द, सिद्ध, नित्य का अर्थ सिद्ध ही, अत्यंत सिद्ध ही लेना है। इसीलिए जब व्याख्यान दोनों में ही करना पड़ेगा तो इससे अच्छा है कि वहाँ पर सिद्ध शब्द का ही ग्रहण करें, मंगल भी हो जाएगा और व्याख्यान करके नित्यार्थ का भी ग्रहण भी हो जाएगा। <clears throat> तो इसीलिए सिद्ध शब्द का ही ग्रहण किया। ठीक है। अब यहाँ पर एक नया प्रश्न उठा रहे हैं कि अथ कम पुनः पदार्थम मत्वा एष विग्रह क्रियते। माने हमने ये बात तो कह दी कि माने जो शब्द है, पद है, पदार्थ है और उनका संबंध क्या है, सिद्ध है। सिद्ध यानी अत्यंत सिद्ध है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि पदार्थ क्या है, मतलब पदार्थ क्या है ये भी बात उठा चुके हैं कि जाति है कि द्रव्य है। तो जाति और द्रव्य दोनों पदार्थ हैं, ये बात पहले उठा चुके हैं। आकृतिम पदार्थ, आकृति को पदार्थ मान करके कौन सा सूत्र बनाया था, जात्याख्यायाम एकस्मिन बहुवचन अन्यतरस्याम। और द्रव्य को पदार्थ मान करके कौन सा सूत्र बनाया था, स्वरूपाणाम एक से एक विभक्तौ। तो अब यहाँ पर प्रश्न उठा रहे हैं कि अथ माने इसके बाद कम पुनः माने कम माने किसको, पुनः माने फिर पदार्थम मत्वा पदार्थ मान करके एस विग्रह क्रियते, यह विग्रह किया जा रहा है। क्या द्रव्य को पदार्थ मान के किया जा रहा है अथवा जाति को पदार्थ मान करके यह विग्रह किया जा रहा है? किसका विग्रह? सिद्धे शब्दार्थ संबंधे का जो विग्रह है वो किया जा रहा है। क्या विग्रह? सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च। शब्दार्थ संबंधे का विग्रह क्या किया है? शब्दे अर्थे संबंधे च।
शब्द अर्थ संबंधित।
तो यानी ये जो विग्रह किया है ये किसको पदार्थ मान के किया है?
हम्म,
द्रव्य को पदार्थ मान के किया है कि आकृति को पदार्थ मान करके किया है?
हम्म, जी।
समझ गए कि नहीं? तो यहाँ पर सिद्ध शब्द का अन्वय कहाँ कहाँ हो रहा है? शब्द में हो रहा है, अर्थ में हो रहा है, संबंध में हो रहा है।
अर्थ में भी जी जी।
यानी शब्द भी सिद्ध है, अर्थ भी सिद्ध है और संबंध भी।
सिद्ध है।
तो शब्द यानी शब्द बता ही चुके हैं पहले ही कि शब्द क्या है, नित्य है। तो शब्द तो सिद्ध है ही, अर्थ भी नित्य है, प्रवाह नित्यतया, तो अर्थ भी जो है सिद्ध है, ये समझे कि नहीं? और शब्दार्थ का जो संबंध है वो भी नित्य ही है, क्योंकि अर्थ बोध जनकत्व की योग्यता हमेशा शब्द में रहती है कि नहीं रहती है? तो इसीलिए यहाँ पर शब्द नित्य है, तो इसीलिए शब्द और अर्थ का संबंध भी नित्य है, क्योंकि अर्थबोध जनकत्व की जो योग्यता है वो हमेशा शब्द में रहती है। शब्द का अर्थ के साथ यही संबंध है, और शब्द चूंकि नित्य है तो योग्यता हमेशा ही रहेगी। तो अर्थबोध जनकत्व योग्यता रूपी जो संबंध है, जो अर्थ का संबंध शब्द के साथ है, वो हमेशा रहेगा। तो यानी सभी चीजें क्या हैं, सिद्ध हैं। ये समझ गए कि नहीं? तो कहते हैं कि एक तो ये बात कह सकते हैं, तो वही बता रहे हैं कि आकृतिम इत्याह, कहते हैं कि हमने आकृति को पदार्थ मान करके यह विग्रह किया है। कौन सा? सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च। समझ गए कि नहीं? सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च, ये हमने क्यों किया है? आकृतिम इत्याह, आकृति को पदार्थ मान करके, इसका आह मतलब उत्तर दे रहे हैं कि आकृतिम पदार्थम मत्वा, आकृति को पदार्थ मान करके हमने यह विग्रह किया है कि शब्द का अर्थ जो होता है वह क्या होता है? आकृति होता है। आकृति मतलब आकृति यानी जाति, अवयव संरचना, तो वो नित्य होती है, इसीलिए सिद्ध का अन्वय अर्थ में हो जाएगा। क्योंकि अर्थ कोई कह सकता है कि जैसे शब्द क्या है, घट, तो घट शब्द तो नित्य है, लेकिन जो उसका अर्थ है घट अर्थ, वो तो नित्य नहीं है। शंका हो सकती है कि नहीं? भाई शब्द तो सिद्ध है, नित्य है, उनका अर्थ का संबंध भी नित्य है, लेकिन जो अर्थ है वो तो नित्य नहीं है। घट नित्य है क्या? घट पदार्थ नित्य है? नहीं है। घट द्रव्य तो नित्य नहीं है। तो कहते हैं देखो, हम पद का अर्थ घट पदार्थ मानते ही नहीं, घट द्रव्य नहीं मानते। हम क्या मानते हैं? उसके अंदर रहने वाली घटत्व जाति। अब बताओ, तो अब जो अर्थ है वो सिद्ध हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? अर्थ से हमने क्या लिया? घट या तो द्रव्य ले लें या फिर क्या ले लें, घटत्व जाति ले लें। तो अगर हमने अर्थ से घटत घट द्रव्य लिया तो उसमें सिद्ध का अन्वय हो पाएगा? नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमने घटत्व को ले लिया, घट द्रव्य को ले लिया। और अगर हमने घट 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 से क्या ले लिया, अर्थ से घटत्व जाति, तो फिर जो अर्थ अगर ले लिया तो सिद्ध का अन्वय हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
घट जाति घटत्व जी जी।
हो जाएगा। तो कहते हैं कि आकृति इत्याह, आकृति ऐसा हम पदार्थ मान के ये विग्रह करेंगे।
करेंगे।
समझ गए कि नहीं?
तो काम बन जाएगा कि नहीं? क्योंकि कुत एतत्, ऐसा क्यों भाई? कुतः एतत् एतत् माने यह कुतः माने का क्यों, कहाँ से? तो कहते आकृति ही नित्या द्रव्यम अनित्यम। आकृति ही माने चूँकि आकृति नित्य है और द्रव्य क्या है? अनित्य है। आकृति माने जाति नित्य है और जाति अथवा अवयव संरचना तो वो तो नित्य है और द्रव्य क्या है?
जाति अनित्य है।
इसीलिए हम अनित्य को पदार्थ मानेंगे।
नहीं।
अगर अनित्य को पदार्थ मानेंगे तो सिद्धे का अर्थ में अन्वय हो पाएगा।
नहीं।
इसीलिए हम किसको पदार्थ मानेंगे?
ऐसे हम जाति को पदार्थ मानेंगे।
मान करके और विग्रह करेंगे। सिद्धे शब्दे, सिद्धे अर्थे और सिद्धे संबंधे च।
सिद्धे अर्थे सिद्धे अर्थे सिद्धे संबंधे
सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च। तो यह विग्रह बन जाएगा कि नहीं?
जी।
सिद्ध का नित्य का अन्वय अर्थ में हो जाएगा, जब आकृति को पदार्थ मानेंगे तो।
जी।
तो कहते हैं कि अगर हम द्रव्य को पदार्थ माने तो द्रव्य को पदार्थ माने तो फिर अर्थ में सिद्ध का अन्वय होगा।
हम्म। हम्म।
तो यानी कि हमको फिर विग्रह बदलना पड़ेगा कि नहीं? तो वही प्रश्न उठा रहे हैं कि अथ द्रव्ये पदार्थे कथम विग्रह कर्तव्य? अथ माने यदि द्रव्य पदार्थे द्रव्य को पदार्थ माने तो कथम विग्रह कर्तव्य है विग्रह कैसे करना चाहिए ये भी जरा बताओ, क्योंकि पाणिनि जी ने तो दोनों को ही पदार्थ माना है, आकृति को भी।
हम्म। द्रव्य को भी माना है और जाति को भी माना है।
इसमें प्रमाण भी हम आपको बता चुके हैं।
जी।
आकृति को पदार्थ मानने में क्या प्रमाण है?
जा, जाति
छात्याख्यायाम एकस्मिन बहुवचन अन्यतरस्याम और व्यक्ति यानी द्रव्य को पदार्थ मानने में क्या प्रमाण है?
सर्वाणी सर्वपाणाम एक से एक।
स्वरूपाणाम एक से एक विभक्त। इसकी व्याख्या हम पिछले वीडियो में आपको कर चुके हैं, क्यों ऐसा है। तो कहते हैं कि जब द्रव्य को पदार्थ मानेंगे तो शब्दार्थ संबंधे का विग्रह क्या करना चाहिए? तो कहते हैं सिद्धे शब्दे अर्थ संबंधे च।
अच्छा।
समझे कि नहीं?
ये द्रव्य को पदार्थ
सिद्ध का अन्वय कहाँ हो रहा है? सिर्फ़ शब्द में हो रहा है, अर्थ में नहीं हो रहा, अर्थ के संबंध में हो रहा है।
अर्थ में हो।
यानी अर्थ नित्य नहीं है, शब्द नित्य है और शब्द का जो अर्थ के साथ में संबंध है वो नित्य है।
शब्द शब्द सिद्ध शब्द सिद्ध है नित्य है और और शब्द का जो अर्थ है उसके
हम्म। अर्थ के अर्थ के साथ संबंध है वो नित्य है।
शब्द शब्द के शब्द के अर्थ का जो संबंध है
शब्द नित्य है, शब्द का अर्थ के साथ,
शब्द का अर्थ के साथ जो संबंध है वो नित्य है।
शब्द का अर्थ के साथ संबंध नित्य है, वो संबंध क्या है? वो है बोध जनकत्व की योग्यता। क्या है? बोध जनकत्व की योग्यता।
वो की योग्यता।
बात समझ में आ गई कि नहीं?
और दो चीज़ शब्द शब्द
तो बोध जनकत्व की योग्यता तो हमेशा रहेगी ही शब्द में कि नहीं रहेगी?
जी।
चाहे द्रव्य नष्ट हो जाए, चाहे द्रव्य रूपी पदार्थ जो है, अर्थ है, वो क्या हो जाए, नष्ट हो जाए तो क्या बोध जनकत्व की योग्यता शब्द में नहीं रहेगी?
द्रव्य नष्ट।
रहेगी। क्यों? क्योंकि जिस प्रकार से आकाश नित्य है तो आकाश के अंदर रहने वाला शब्द भी नित्य है। और शब्द नित्य है तो शब्द के अंदर रहने वाली जो बोध जनकत्व की योग्यता है, क्योंकि वो बोध को पैदा कर सकता है कि नहीं?
जी जी।
अर्थ के बोध को पैदा करने की जो उसके अंदर की योग्यता सामर्थ्य है, वो हमेशा रहेगी कि नहीं रहेगी?
जी।
क्योंकि वो किसमें रहती है? शब्द में। शब्द नित्य है। शब्द कहाँ रहता है? आकाश में। आकाश नित्य है, इसलिए उसमें रहने वाला शब्द नित्य है। तो शब्द में रहने वाली बोध जनकत्व की योग्यता, जो बोध को पैदा कर सकने का योग्यता है, सामर्थ्य, वो भी उसमें रहेगा कि नहीं रहेगा? तो बोले, अगर ऐसा है, शब्द अगर नित्य है तो वो शब्द हर जगह मिलता क्यों नहीं? तो कहा कि उसका व्यंजक जब रहेगा, तभी वो उपलब्ध होगा। शब्द का व्यंजक कौन है? ध्वनि। जो हम ध्वनि करते हैं, ये शब्द नहीं है, ये तो उसका व्यंजक है। इसके द्वारा शब्द हमको व्यंग्य से उपलब्ध होता है। ध्वनि के द्वारा व्यंग्य के रूप में शब्द हमको उपलब्ध होता है। वो व्यंग्य
ध्वनि के द्वारा व्यंग्य के रूप में।
और क्या, जो उपलब्ध होता है वही शब्द है, वो नित्य है
हम जो बोल रहे हैं ये शब्द नहीं है।
न। ये तो ध्वनि है, निरर्थक है, ये सिर्फ़ व्यंजक है, समझे कि नहीं? जो शब्द उपलब्ध होता है वो स्फोट रूप शब्द है, वो बौद्ध है, आंतर है, अंदर है वो वो बौद्ध है, बुद्धि का विषय है वो, वही बौद्ध शब्द है और उसके द्वारा एक बौद्ध अर्थ भी मिलता है,
जिसके द्वारा जो हमको आंतरिक कैसे होता है? शब्द तो आकाश में रहता है।
वो वह आंतर शब्द है, समझे कि नहीं?
आंतर माने?
बौद्ध बुद्धि का विषय है वो, समझे कि नहीं? वो बौद्ध पद है और बौद्ध अर्थ है, वही नित्य है, समझ गए कि नहीं?
जी।
कोई बात नहीं, अगर आकाश में भी मान लें तो भी वो शब्द हर जगह व्यंजित नहीं होता, व्यंजित वो ध्वनि के माध्यम से ही होता है, समझे कि नहीं? तो इसीलिए हर जगह शब्द की उपलब्धि नहीं होती है।
नहीं
तो वही बता रहे हैं कि सिद्धे शब्द शब्द नित्य हुआ और शब्द के अंदर जो बोध जनकत्व की योग्यता है, अर्थ को बोध करा सकने की जो योग्यता है, वो भी क्या है उसके अंदर नित्य है।
जी।
तो शब्द भी नित्य है, शब्द भी नित्य है और अर्थ के साथ संबंध है वो भी नित्य है।
और शब्द का जो
अर्थ नित्य नहीं है अभी इस पक्ष में।
के साथ जो
द्रव्य को जब पदार्थ मानेंगे तो अर्थ नित्य नहीं है, इसीलिए अर्थ में उसका अन्वय सिद्ध का नहीं होगा। कहाँ होगा सिद्ध का नित्य का अन्वय? शब्द में होगा। और कहाँ होगा? अर्थ के साथ जो संबंध है शब्द का उसमें होगा, समझे कि नहीं? नित्यो ही अर्थवताम अर्थ ही अभिसंबंध।
अर्थवता माने अर्थवानों का, अर्थ ही अर्थों के साथ में जो अभिसंबंध है वह नित्य होता है। समझ गए कि नहीं? अर्थवता मतलब अर्थवान जो शब्द हैं। अर्थवान कौन है?
शब्द।
तो शब्दा नाम अर्थवान मतलब कौन? शब्द। तो शब्दों का जो अर्थ ही सह, अर्थों के साथ में जो संबंध अभिसंबंध होता है, बोध जनकत्व की योग्यता तादाद में वो संबंध क्या होता है? नित्य होता है। समझ गए कि नहीं समझे?
जी।
अर्थवता मतलब अर्थ वाले शब्दों का अर्थ ही माने अर्थों के साथ में। अर्थ वाले कौन है? शब्द। उनका अर्थों के साथ में जो संबंध है वो क्या होता है? नित्य होता है।
नित्य
द्रव्यों के साथ संबंध नित्य होता है। तो नित्य संबंध हुआ और नित्य शब्द हुआ। अर्थ नित्य हुआ?
नहीं।
अर्थ नित्य नहीं हुआ। ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
जी।
हम्म। तो इसलिए विग्रह क्या करेंगे हम? सिद्धे शब्दे, सिद्धे अर्थ संबंधे च।
सिद्धि।
समझ गई कि नहीं? ये बात समझ में आ गई?
सिद्धे शब्दे सिद्धे।
अर्थ संबंधे च। सिद्ध का अन्वय संबंध में और शब्द में होगा, अर्थ में नहीं होगा। कहते हैं कि अथवा अथवा कहते हैं कि द्रव्ये एव पदार्थे एस विग्रहो न्याय्यः। बोले कि द्रव्य ही पदार्थ जब मानेंगे, तब भी एस विग्रह माने यह विग्रह न्याय्य मतलब उचित है। समझ गए कि नहीं? द्रव्य एव पदार्थे, द्रव्य को ही अगर पदार्थ मानेंगे तो भी एस विग्रह माने यह विग्रह न्याय्य मतलब उचित है। यह मतलब पूर्वोक्त।
सिद्धे शब्दे अर्थ संबंधी च।
एस न पूर्वोक्त।
फिर कौन सा वाला? सिद्धे। सिद्धे सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च।
पूर्वोक्त लिखा है आगे। ये मतलब ये वाला। सिद्धे शब्दे, सिद्धे अर्थे और सिद्धे संबंधे च।
अर्थे ये वाला।
सिद्ध का अन्वय शब्द में भी करेंगे, अर्थ में भी करेंगे और संबंध में भी करेंगे।
करेंगे।
शब्द भी सिद्ध है, अर्थ भी सिद्ध है, संबंध भी सिद्ध है। ये किस पक्ष में? द्रव्य एवं पदार्थ। पद का अर्थ जब हम क्या मानेंगे? द्रव्य को मानेंगे तो भी यह विग्रह न्याय्य मतलब उचित है। बोले, ऐसा कैसे हो सकता है? अगर पदार्थ तुम द्रव्य मानोगे तो द्रव्य नित्य होता है क्या? तो द्रव्य का सिद्धे का सब अन्वय अर्थ में, पदार्थ में, अगर अर्थ के रूप में हमने द्रव्य को पकड़ा, द्रव्य को पकड़ा तो सिद्धे का अन्वय अर्थ में होगा?
नहीं होगा।
तो अर्थ तो विग्रह ये वाला कर पाएँगे?
नहीं।
नहीं कर पाएँगे, क्योंकि द्रव्य तो अनित्य होता है।
नित्य नहीं होता, अनित्य होता है।
तो कहते हैं कि ऐसी बात नहीं है। ऐसी बात द्रव्यम ही नित्यम, द्रव्य ही नित्य होता है, आकृति ही अनित्या, आकृति अनित्य होती है।
नहीं है। ये तो दूसरी बात हो गई।
बोले, ऐसा कैसे हो गया भाई?
खत्म क्या है?
तो कहा, देखो ऐसा है, क्या है?
एवं ही दृश्यते।
कि कथम ज्ञायते, ये कैसे पता चला भाई? तो कहा देखो, एवं ही दृश्यते लोके, ऐसा लोक में दिखाई देता है। एवं ही दृश्यते लोके माने
ऐसा ही लोग में दिखाई देता है।
ऐसा लोक में दिखाई देता है। तो कहते हैं कि जैसे मृत माने मिट्टी, कयाचिद आकृत्या युक्ता पिंडो भवति।
मृत
मृत माने मिट्टी, कयाचिद आकृत्या माने किसी आकृति से युक्त होकर के क्या हो जाती है?
मिट्टी पिंड रूप में दिखाई देती है।
पिंड मतलब लोंदा, मिट्टी का ढेला हो जाती है। फिर पिंडाकृति उपमृद्य, पिंड की जो आकृति को उपमृद्य मतलब नाश करके घटिका क्रियन्ते, नाश करके पिंडाकृति को नष्ट कर देते हैं हम, लोंदे को तोड़ फोड़ करके और फिर उससे घटिका क्रियन्ते, छोटी, छोटा घड़ा बना लेते हैं।
अच्छा उपमृत माने नाश करना।
नहीं समझे?
जी जी
फिर घटिकाकृति में उपमृद्य, उस घटिक घटिका की आकृति को उपमर्दन करके और उसको माने नाश करके और फिर से कूट कूट के उसको फिर से मिट्टी बना करके फिर कुंडिका क्रियन्ते, कुंड बना लेते हैं बड़े बड़े। ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
जी जी
फिर तद्यथा और भी उदाहरण दे रहे हैं
सुवर्णम।
कि सुवर्णम कयाचिद आकृत्या युक्तम पिंडो भवति।
जी
जो सुवर्ण है वो कयाचित मने किसी आकृति से युक्त होकर के पिंड हो जाता है।
जी जी
पिंडाकृति उपमृद पिंड की आकृति को उपमर्दन माने नाश करके रुचकाह क्रियन्ते, रुचक बना लिए जाते हैं। रुचक माने कुछ होगा सोने का कोई आभूषण इत्यादि, समझे कि नहीं?
जी।
कुंडल जो भी होता हो। रुचक आकृति उपमृद्य, रुचक की आकृति को कड़े बना लिए, रुचक की आकृति को उपमर्दन करके नाश करके उसको पिघला करके कड़े बना लिए जाते हैं, कटका क्रियन्ते, कड़े कर लिए जाते हैं, बना लिए जाते हैं।
कटका कड़े।
फिर कटकाकृति उपमृद्य स्वस्तिका क्रियन्ते, कटक की आकृति को उपमर्दन करके हटा करके स्वस्तिक माने उसको पिघला करके स्वस्तिक के आकार का कुछ बना लिया जाता है आभूषण। पुनः आवृत्ता सुवर्ण पिंड, फिर से उसको जो है क्या करके आवृत्त करके माने फिर से घुमा फिरा करके सोने का पिंड बना लिया जाता है। पुनः अपरया आकृत्या युक्त, फिर से अपर आकृति से युक्त करके और खदिर माने खैर, खैर का वृक्ष होता है, उसके अंगार माने उसको खैर के वृक्ष को जलाओगे तो अंगार बन जाएगा कि नहीं?
जी।
उसी अंगार के सवर्ण माने तुल्य, अंगार के तुल्य लाल लाल एकदम बढ़िया चमकते हुए कुंडले भवता, कुंडल हो जाते हैं।
कुंडल बना
नहीं समझे?
आकृति ही अन्याच अन्याच भवति। आकृति यानी अवयव संस्थान यहाँ पर अन्य अन्य हो रहा है कि नहीं? यानी आकृति का नाश हो रहा है कि नहीं?
जी।
तो आकृति ही अन्याच अन्याच भवति।
द्रव्य
आकृति तो अन्य अन्य हो रही है।
जी।
द्रव्यम पुनस्तदेव, द्रव्य तो तदेव माने वही ही है।
जी जी।
ये बात समझ में आई कि नहीं? द्रव्य तो वही है।
वही है।
तब क्या होगा भाई? बात समझ में आ गई कि नहीं?
जी।
तो आकृति उपमर्देन द्रव्यम एव अवशिष्यते। आकृति का उपमर्दन कर दो, खत्म कर दो, आकृति को पिघला दो तो द्रव्यम एव अवशिष्यते। द्रव्य ही सिद्ध रहेगा वहाँ, द्रव्य ही बचेगा केवल। ये समझे कि नहीं?
जी।
द्रव्य ही शिष्ट बचेगा, अवशेष रहेगा। तो द्रव्यम ही नित्यम, आकृति ही अनित्या। तो द्रव्य उपदार्थे से विग्रहो न्याय। द्रव्य को ही पदार्थ मान के हम क्या विग्रह कर सकते हैं? सिद्धे शब्दे, सिद्धे अर्थे और सिद्धे संबंधे च।
सिद्धे
कर सकते हैं कि नहीं?
जी।
माने नित्य अर्थ भी तो है, नित्य पदार्थ नित्य हो गया कि नहीं द्रव्य पदार्थ?
जी।
तो कहते हैं कि ननु च उक्तम, अभी ही तो आपने कहा है।
आकृति उपमर्देन द्रव्यमेव अवशिष्यते।
ननु च उक्तम अच्छा आकृतौ अपि पदार्थे एष विग्रहो न्याय्यः, कि आकृति को भी हम पदार्थ माने अगर, आकृतौ अपि पदार्थे माने आकृति के भी पदार्थ मानने पर, होने पर एष विग्रहो न्याय्यः, एष माने यह, विग्रह माने विग्रह, न्याय्य माने उचित है। क्या?
सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च इति।
हाँ आकृतौ अपि पदार्थ समझे कि नहीं?
जी जी।
आकृति के पदार्थ रहने पर भी एस विग्रह माने यह विग्रह न्याय्य मतलब उचित है।
उचित है।
क्या? कि सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे च। यानी
मतलब दोनों विग्रह चाहे तुम द्रव्य को पदार्थ मान लो चाहे आकृति को पदार्थ मान लो।
तब भी यहाँ पर दोनों क्यों? क्योंकि देखो फिर कहते हैं प्रश्न उठेगा कि यार सिद्ध को तो अब अर्थ में जोड़ ही नहीं पाओगे, क्योंकि अभी आकृति को आप क्या बता दिए?
आकृति को तो
अनित्य बता दिए। तो अगर आकृति अगर तुम पद का अर्थ मानोगे तो क्या होगा? तो आकृति तो अनित्य है, तो सिद्ध का अन्वय हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो कहते हैं ननु च उक्तम आकृति अनित्य, अभी तो आपने आकृति को अनित्य कहा, और अभी आप पदार्थ क्या मान रहे हो?
नहीं तो ना
अभी आप आकृति को पदार्थ मान रहे हो, तो उसमें सिद्ध का अन्वय होगा, नित्य का अन्वय होगा?
नहीं होगा।
तब कहते हैं कि क्योंकि आकृति तो अनित्य है, तो उस सिद्ध रूपी नित्य का अन्वय आकृति में नहीं होगा।
जी जी।
तो कहते हैं कि आकृति तो अनित्य है, तो कहते हैं न एतदस्ति, ऐसी बात नित्या आकृति, आकृति भी नित्य है, माने द्रव्य भी नित्य है।
नहीं है। आकृति भी नित्य है।
बोले नहीं ऐसा नहीं है, आकृति नित्य है। बोले कथम, ऐसा क्यों भाई? तो कहा देखो कि न क्वचित उपरता इति कृत्वा सर्वत्र उपरता भवति, न माने नहीं, क्वचित माने कहीं, उपरता माने नष्ट हो गई, इति कृत्वा माने ऐसा करके सर्वत्र उपरता भवति, सर्वत्र हर जगह उपरत माने नष्ट भवति माने हो जाती है। नहीं समझे? अगर कहीं पर वो नष्ट हो गई तो कहीं नष्ट का मतलब है अनभिव्यक्त हो गई।
ऐसा तो है नहीं। जी।
क्या हो गई?
अनभिव्यक्त।
अप्रकाशित हो गई, छिप गई तो क्या हर जगह पर नष्ट हो गई?
नहीं।
अरे एक जगह घड़ा फोड़ दिए, दूसरा घड़ा नहीं है क्या?
एक फ़ोन को तोड़ दिए थोड़ी सबरे फ़ोन नष्ट हो गए।
सबरे फ़ोन नष्ट थोड़े हो गए। <laughs> तद्रव्यांतरस्था तो उपलब्ध थे द्रव्यांतर माने दूसरे द्रव्य में स्थित होकर के तो उपलब्ध होती है कि नहीं आकृति?
जी। जी।
तो आकृति माने चाहे अवयव संस्थान लो, चाहे जाति लो, जो भी लो आप, वो अन्यत्र घट में उपलब्ध हो जाएगी, घटत तो जाती है घड़े को निपटा दोगे तो। तो न क्वचित उपरता, कहीं अगर उपरत माने नाश हो गया तो इति कृत्वा ऐसा करके सर्वत्र उपरता भवती। हर जगह नष्ट हो जाती है, ऐसा थोड़ी है।
नहीं है।
समझे कि नहीं? तो द्रव्यांतरस्था तो उपलब्ध थे दूसरे द्रव्य में स्थित होकर के तो उपलब्ध होती है कि नहीं होती?
जी।
द्रव्यांतर माने दूसरे द्रव्य में स्थित होकर के उपलब्ध होती है। अथवा कहते हैं, ये समझ में आ गया कि नहीं?
हम्म हम्म।
क्योंकि हम घटत्व जाति लेंगे, वो कहीं ना कहीं द्रव्य में तो उपलब्ध होगी ही। अथवा न इदमेव नित्य लक्षणम कि ध्रुवम कूटस्थम अविचाली अनपायोपजन विकारी अनुत्पत्ति वृद्धि अवृद्धि व्ययोगी यत्तत् नित्यम।
नित्यम नित्यम।
ये वाला नित्य का लक्षण हम थोड़े लेंगे। ये समझे कि नहीं?
जी।
ये क्या है? इस, ये लक्षण क्या बताता है? कि देखो, कि अथवा ये नित्य नित्य का लक्षण पहले इसको समझ भी लेते हैं। ध्रुवम का मतलब ही होता है कूटस्थम। ध्रुवम का मतलब ही क्या होता है?
कूटस्थम।
बात समझ में आई कि नहीं? नहीं समझे?
ध्रुव माने कूटस्थम।
हम्म ध्रुव का मतलब ही कूटस्थ। कूटस्थ का मतलब हम आपको बता चुके हैं।
कूट माने लोहा।
लोहा का जो घन होता है जिसके ऊपर कूटा जाता है तो वो हो गया कूट।
उसके समान स्थित।
उस कूट के ऊपर हाँ उस कूट के समान जो स्थित रहे उसको कहते कूटस्थ, वो हो गया ध्रुव, समझे कि नहीं? माने <clears throat> और अविचाली अविचाली का मतलब क्या है?
जैसे कूटस्थ अविचाल्य
अविचाली मतलब है जो दूसरे रूप में न विचलन हो, जो दूसरे रूप में विचलित अविचाली मतलब विचलन ना हो, जो दूसरे रूप में परिणाम परिणाम ना हो, दूध का दही हो जाता है तो वो तो विचलन हो गया कि नहीं उसमें?
हम्म।
बोलो।
ऐसा तो द्रव्य नित्य नहीं रहेगा फिर।
तो बता तो रहे हैं ये नित्य का लक्षण है ही नहीं।
अच्छा अच्छा।
हम ऐसा नित्य लेते लेते ही नहीं है कि जो कूटस्थ हो, अविचाली हो, और कैसा अविचाली समझे कि नहीं?
जी अविचाल्य जी जी जी।
दूसरे रूप को पा लेना है विचाल, और
जी। अविचाल्य माने दूसरे रूप को ना पाना।
न पाना, और अनपाय उपजन विकारी मतलब क्या है इसका?
जी। अनपाय। अपाय माने छोड़ना।
हाँ अब देखो, अनपाय उपजन विकारी और अनुत्पत्ति। अनुत्पत्ति मतलब जिसकी उत्पत्ति होती, अनुत्पत्ति माने जिसकी उत्पत्ति ना हो वो नित्य है, जिसकी उत्पत्ति वो
ना हो।
नित्य।
समझे कि नहीं? और अनुत्पत्ति का मतलब हम ये निकला, निकालेंगे, अस्ति जायते वो है ना, वर्धते विपरिणमते इत्यादि।
जी।
समझे कि नहीं?
जी जी जी।
तो यानी अनुत्पत्ति का मतलब है जो अस्ति भाव विकार बताए गए हैं ना षड भाव विकार तो उनमें अस्ति है।
अस्ति जायते वर्धते विपरीयते।
तो अस्थि का मतलब क्या होता है? सत्ता। तो अनुत्पत्ति यानी कि जो सत्ता वाला नहीं हो, ये वाला भाव विकार हटा दिया, नित्य वही होगा जिसमें अस्थि ना हो, जिसमें उत्पत्ति ना हो, वही नित्य होगा। जिसकी उत्पत्ति ना हो, जिसकी अस्थि ना हो, वो वो होगा।
जिसमें अस्थि ही ना हो।
समझे कि नहीं? और जिसमें जायते भी ना हो। अस्थि का मतलब यहाँ जायते और अस्थि दोनों ले लेना है कि जिसमें जायते भी ना हो, अस्थि भी ना हो, जन्म भी नहीं हो, सत्ता भी नहीं हो।
जी। अस्थि भी ना हो। मरण भी नहीं हो। सत्ता भी ना हो।
अस्थि माने सत्ता और जायते माने जन्म, ये दोनों जिसमें नहीं हो वो क्या होगा? नित्य होगा। अनुत्पत्ति शब्द से क्या लेना है कि जिसमें जन्म भी ना हो, सत्ता भी ना हो, जायते भी ना हो, अस्थि भी ना हो। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? और क्या लिखा है? अवृद्धि, अनुत्पत्ति, अवृद्धि, माने जिसमें वृद्धि ना हो, वर्धते ना हो।
जी क्या है बात सब? अनपाय माने?
अभी अनपाय वाला पता चलेगा। पहले अवृद्धि समझ गए कि नहीं?
अवृद्धि
जिसमें वर्धते ना हो, जायते वर्धते भी तो आता है, वर्धते ना हो जिसमें, ये समझ गए। फिर क्या है? अनपाय उपजन।
हम्म,
अनपाय में अन का अन्वय दोनों में करना है, अनपाय और अनुपजन।
जी।
क्या?
अनपाय अनुपजन।
और विकारी में भी कर, माने अनपाय और अनुपजन अविकारी, मतलब यह है कि जो अपाय रूपी विकार है और उपजन रूपी विकार है वो जिसमें ना हो,
अनुपजन अविकारी। अपाय विकार क्या
विकार और उपजन रूपी विकार जिसमें ना हो।
ये होता
अपाय का मतलब होता है अपचय। अपाय माने क्या होता है?
अपजन मतलब?
उप, उपचय और अपचय होता है ना।
हाँ।
उपचय मतलब क्या होता है? बढ़ना।
बढ़ना।
समझे कि नहीं? तो उपजन, हाँ ये समझ में आ गया कि नहीं?
जी।
तो उपचय और उपजन का मतलब वही है, बढ़ना है। ये बात समझ में आई कि नहीं?
जी।
जिसको हम वहां पर कहते हैं क्या क्या रहते हैं, माने अस्थि जायते वर्धते विपरिणमते, समझे कि नहीं?
जी। जी।
तो जो वर्धते के बाद विपरिणमते है वो है यहाँ उपजन से लेना, कि उपजन का मतलब क्या है? विपरिणमते। और अनुपजन माने उपजन रूपी विकार से रहित हो जो, जिसमें विपरिणाम ना हो, ये समझे कि नहीं?
जी। उपजन माने विपरिणाम।
विपरिणाम से रहित हो।
अनपाय माने?
अनपाय का मतलब उसके बाद जो अपक्षीयते है,
जी।
अपक्षीयते था ना?
जी।
अपच अपचय यानी अपक्षीयते। और फिर विनश्यति है। तो यानी जो अप, जिसमें अप, अपक्षय ना हो ये हो जाएगा अनपाय का मतलब। अपाय माने अपक्षय और अनपाय यानी जिसमें अपक्षय ना हो। ये समझ गए कि नहीं? अपक्षय यानी नाश हो रहा धीरे धीरे नाश क्षरण हो जाता है उसका तो वो ना हो जिसमें।
जी।
तो अपाय रूपी विकार से रहित हो अपक्षय रूपी विकार से रहित हो और उपजन रूपी विकार यानी विपरिणाम रूपी विकार से जो रहित हो। समझ गए कि नहीं? अनपाय उपजन विकारी मतलब अपाय रूपी विकारी वाला विकारी नहीं हो, उपजन रूप विकार वाला न हो। समझ गए कि नहीं? अनपायोपजन विकारी।
हम्म,
अपाय मतलब अपक्षय रूप विकार वाला ना हो, उपजन यानी विपरिणमते रूप विकार वाला जो ये छह भाव विकार है ना तो षडभाव विकार वाला जो ना हो, तात्पर्य है।
ना हो। जी
और फिर क्या है? अव्यय योगी।
अव्यय
अव्यय का मतलब है वही विनश्यति।
जी।
अपक्षीयते के बाद क्या आता है?
विनश्यति।
तो विनश्यति यानी कि जो ये छह षडभाव विकार हैं, जिसको ना पता हो वो जा करके सर्च कर ले। तो क्या है कि माने अपक्षीयते विनश्यति। तो विनश्यति यानी नाश रूपी जो छठा भाव विकार है, उसको अव्यय कह करके हटा दिया कि जिसका व्यय यानी नाश ना होता हो। अव्यय माने जिसका विनाश ना होता हो, अव्यय का मतलब जिसका विनाश ना होता हो।
नाश ना होता हो।
तो ऐसा जो होता है, समझे कि नहीं?
अव्यय योगी।
योगी मतलब इन से जो युक्त हो, यानी कि छह भाव विकारों वाला जो ना हो, समझे कि नहीं?
जी।
तद विपरीत से जो युक्त हो, वही क्या होता है? यत माने जो, तत् माने वो, नित्य माने नित्य होता है।
जी।
समझे कि नहीं? यही नित्य होता है। कहते हैं ये वाला नित्य जो है वास्तव में नित्यत्व नहीं है। ये ये नित्यत्व तो
तदपि नित्यं यस्मिन् तत्त्वं
हाँ कहते हैं ये तो ब्रह्म विषयक नित्यत्व है। समझे कि नहीं? ये तो ब्रह्म विषयक नित्यत्व है और यह जो है नित्य शब्द का अर्थ नहीं है। ये समझे कि नहीं? तो कहते हैं क्योंकि ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो क्या फिर नित्यत्व है? तो कहते हैं कि तदपि नित्यम यस्मिन तत्वम न विहन्यते। तदप माने वो भी नित्यम माने नित्य है, यस्मिन माने जिसमें, यस्मिन माने जिसके नाश होने पर, यस्मिन मतलब जिसके नाश हो जाने, यस्मिन विहते अपि, जिसके नाश हो जाने पर तत्व माने उसके अंदर का धर्म न नष्ट हो, वह भी नित्य है। ये बात समझ में आई कि नहीं? यानी प्रवाह नित्यता से जो नित्य है वह भी नित्य है। जैसे घट है, तो यस्मिन घटे नष्टे अपि तत्व माने तदवृत्ति धर्म घटत्व न विहन्यते, उसके वृत्ति घटत्व विहन्यते नष्ट हो जाता है क्या?
नहीं।
तो इसीलिए घट भी नित्य है, समझे कि नहीं? क्योंकि घट के अंदर प्रवाह नित्यता है, घट हमेशा से बना हुआ है, तो ये नित्यता शब्द में भी है कि नहीं है? शब्द के नाश होने पर भी उसके अंदर का शब्दत्व जाती रहती है, ऐसे ही अर्थ के नष्ट होने पर भी उसमें जाती रहती है।
सतत जी।
और जब शब्द और अर्थ नित्य है तो दोनों में तादात्म्य संबंध जो है वो भी नित्य ही होगा कि नहीं होगा? तो यस्मिन माने जिसके नाश होने पर भी तत्व माने उसके अंदर का धर्म न विहन्यते माने न नष्ट हो, तदपि नित्यम, वो भी नित्य है। हमको सिर्फ़ ब्रह्म रूपी नित्य नित्य नहीं लेना है, ऐसा नित्य तो फिर शब्दार्थ में नित्य तो बनेगा ही नहीं, समझे कि नहीं?
जी तद्भावस्तत्त्वं
कौन? तो यस्मिन तत्व न विहन्यते तदपि नित्यम। बोले तत्वम क्या है? किम पुनस्तत्व? बोले तत्व क्या है? तत्व मतलब उसके अंदर का धर्म। तत्व माने तत्व माने उसके अंदर का धर्म, तद्भाव, उसके अंदर का वर्तमान जो भाव यानी धर्म, उसको तत्व कहते हैं।
तद्भावस्तत्त्वं धर्म।
तो यस्मिन मतलब क्या है?
जी।
जिसके नष्ट होने पर भी तत्व माने उसका जो भाव है, उसका जो धर्म है, वो न न, न विहन्यते, न नष्ट हो, उसको हम क्या कहते हैं? नित्य कहते हैं। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? अब आकृतौ अपि तत्व न विहन्यते। आकृतौ अपि यानी आकृति के नष्ट होने पर भी आकृति का जो भाव है वो बना रहता है कि नहीं? जैसे घट की आकृति है, सुवर्ण कुंडल की आकृति वो नष्ट हो जाए, लेकिन क्या उसके अंदर का जो धर्म है, आकृति के अंदर का धर्म है, वो कहीं वो नष्ट हो जाता है क्या? नहीं, वो कहीं ना कहीं तो मिलता रहता है ना। समझे कि नहीं समझे?
जी।
और एक बात है, जैसे घटत्व जाति है, अगर वो भी हम आकृति से लेंगे तो आकृतौ अपि माने आकृति के नष्ट होने पर भी घटत्व जाति भले ही नष्ट हो जाए, उसके अंदर का घटत्व त्वत्व रहेगा, क्योंकि हमारे यहाँ जाति के अंदर भी जाति मानते हैं। वैयाकरण जो है, नैयायिक जाति के अंदर जाति नहीं मानते, लेकिन वैयाकरण जाति के अंदर जाति मानते हैं।
मानते
यानी घटत्व के नष्ट होने पर भी उसके अंदर का जो भाव है वो नष्ट नहीं होता है, समझे कि नहीं?
जी।
तो यानी या फिर घट की अवयव संरचनात्मक जो आकृति है उसके नष्ट होने पर भी उसका जो भाव है, उसका जो धर्म है, वह नष्ट नहीं होता। तो आकृतौ अपि आकृति में भी तत्व यानी उसका भाव न विहन्यते, नहीं नष्ट होता है। बात समझ में आई कि नहीं?
जी।
चलो अब कहते हैं कि अथवा किम न एतेन, हमको इससे क्या, अथवा किम न एतेन, अथवा माने अथवा, किम माने क्या, न माने हमको, एतेन माने इससे, नहीं समझे कि माने क्या नौ माने हमको, न है अस्माकम, एतेन माने इससे, हमको इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि इदम नित्यम इदम अनित्यम, जो नित्य ये नित्य है कि ये अनित्य है।
जी। नित्यम।
समझे कि नहीं समझे? हमको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यन नित्यम तम पदार्थम मत्वा एस विग्रह क्रियते।
जी।
भाई जो नित्य हो उसको पदार्थ मान लो और फिर यह और यह विग्रह कर लो कि सिद्धे शब्दे सिद्धे अर्थे और सिद्धे शब्द संबंधे च।
उसी को मान उसी को मान करके। सिद्धे
नहीं समझे?
जी जी जी।
भाई आपको दिक्कत अर्थ में आ रही है कि अर्थ से अगर द्रव्य लेते हैं पदार्थ से तो सिद्ध का अन्वय नहीं हो पा रहा क्योंकि वो अनित्य है। अगर हम अर्थ से आकृति लेते हैं तो वो भी अनित्य है तो सिद्ध का अन्वय नहीं हो पा रहा। यही दिक्कत है। तो बोले अरे भाई जो आप जिसको नित्य मानना चाहो मान लो और सिद्ध उसी को पदार्थ मान लो। ये नित्यम जो भी नित्य हो उसी को पदार्थ मान लो तो फिर उसमें सिद्ध का अन्वय हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
हम्म,
तो सिद्धे शब्दे अर्थे संबंधे ऐसा उसका बन जाएगा, माने ये इस प्रकार का प्रयोग हो जाएगा, कोई दिक्कत थोड़ी ही है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
जी।
तो अब कहते हैं कि कथम पुनर्ज्ञायते सिद्धा शब्द अर्थ संबंधश्च, कि ये बताओ कि ये कैसे ज्ञान होता है कि जो शब्द अर्थ और संबंध वो सिद्ध है। ये समझ गए कि नहीं?
जी।
शब्द अर्थ और संबंध क्या है? सिद्ध है। इस बात का ज्ञान कैसे होता है? कथम पुनः ज्ञायते, किस प्रकार से पुनः माने फिर ज्ञायते पता चलता है कि सिद्ध शब्द और सिद्ध अर्थ और सिद्ध संबंध है। तो कहा लोकतः, ये बात हमको लोक से पता चलती है। हमने कहा था ना लोकतः का दोनों तरफ़ अन्वय होगा, शब्दार्थ संबंध में भी लोकतः का अन्वय होगा और आगे अर्थ प्रयुक्ते शब्द प्रयोगे शास्त्रेण धर्म नियमा उसमें भी अन्वय होगा।
जी।
नहीं समझे?
जी जी।
तो इसीलिए लोकता को मध्यमणि न्याय से उभयत्र संबंध के लिए वार्तिकों का तोड़ तोड़ करके व्याख्यान किया था, नहीं तो ये वास्तव में एक ही वार्तिक मिला करके है।
कर दिया। जी।
तो लोक से ये पता चलता है कि शब्द और अर्थ और संबंध तीनों क्या हैं? नित्य हैं। कैसे? कि यत माने चूंकि लोके लोक में अर्थम अर्थम उपादाय शब्दान प्रयुंजते, अर्थ अर्थ को उपादाय माने बुद्धि विषय बना करके ग्रहण करके क्या करते हैं? शब्दों का प्रयोग करते हैं। न ऐसाम निर्वृत्तौ यत्नम कुर्वन्ति, न माने नहीं ऐसाम माने इन शब्दों की निर्वृत्ति माने उत्पत्ति में यत्नम माने यत्न को कुर्वन्ति करते हैं। इन शब्दों की उत्पत्ति में कोई यत्न करते हैं क्या?
नहीं।
जैसे घड़ा है तो घड़े का प्रयोग करने के पहले उसकी उत्पत्ति में यत्न करते हैं कि नहीं?
हाँ।
लेकिन शब्द के प्रयोग करने के पहले उसकी उत्पत्ति में कोई बड़ी भारी प्रयत्न करते हैं?
थोड़ा सा प्रयोग बोल।
कुछ नहीं, अर्थ को बस बुद्धि का विषय बनाते हैं, पट से शब्द बोल देते हैं। तो यत माने चूंकि लोके माने लोक में अर्थम अर्थम उपादाय, हर अर्थ अर्थ को, प्रत्येक अर्थ को बुद्धि विषय बनाकर उपादाय मतलब उसको बुद्धि का विषय बनाते हैं।
जी।
नहीं समझे?
जी।
आत्मा बुद्धिया समेत्यर्थान, अर्थों को क्या करता है? बुद्धि का विषय बना करके और मनोयुंगते विमक्षया, ये तो पता ही है कि नहीं आपको?
जी।
वही पाणिनि शिक्षक प्रक्रिया है तो अर्थ को लेकर के बुद्धि विषय शब्दों का प्रयोग कर देते हैं। नौ माने नहीं है सामान्य इन शब्दों के निर्वृत्ति माने निष्पादन में यत्नम कुर्वन्ति यत्न करते हैं। और ये पुनः कार्याह भावाह, ये माने जो पुनः माने किंतु कार्याह मतलब जो करने योग्य भाव होते हैं, यानी अनित्य जो भाव माने पदार्थ होते हैं। जो पदार्थ क्या होते हैं?
अनित्य।
कार्य मतलब अनित्य भाव माने पदार्थ, ये माने जो पुनः माने किंतु जो कार्य मतलब अनित्य पदार्थ होते हैं तो निर्वृत्तौ तावत तेषाम यत्नः क्रियते, तावत माने
कार्य माने कार्य माने अनित्य भाव माने पदार्थ।
होते हैं, तावत माने पहले उनमें निर्वृत्तो माने उनकी उत्पत्ति में, निष्पत्ति में उत्पत्ति में तेषाम माने उनकी यत्न माने यत्न क्रियते माने किया जाता है।
निवृत्ति माने
समझ गए कि नहीं?
जी।
जैसे तद यथा घटेन कार्यम करिष्यन, घट से कार्य को करिष्यन माने आगे करने वाला है अगर कोई तो वो पहले कहाँ जाएगा? कुंभकार कुलम गत्वा। कुंभकार के माने कुम्हार के कुल माने समूह में जहाँ कुम्हार रहते होंगे उनके घर में जाएगा। नहीं समझे?
जी।
और गत्वा माने जाके आह माने कहेगा, कहता है क्या? कुरु घटम, घड़ा करो। कुरु घटम माने घड़ा को बनाओ, निर्वृत्ति करो।
करो।
कार्यम अनेन करिष्यामि, अनेन माने इस घड़े से मैं कार्यम करिष्यामि, मैं कार्य करूँगा। घटं कुरु। और न तद्वत शब्दान प्रयुयुक्षमाण, न माने नहीं, तद्वत माने उसकी तरह, नहीं समझे? घड़े की तरह शब्दान माने शब्दों को जो प्रयुक्षमाण माने प्रयोग करने का इच्छुक कोई व्यक्ति है, वो वैयाकरण कुलम गत्वा आह। वैयाकरण के कुल में गत्वा माने जाके आह माने कहता है कि कुरु शब्दान प्रयोग इति, शब्दों को जरा बनाइए, हम प्रयोग करेंगे। ऐसा कोई कहता है क्या?
नहीं।
तो तावती एव, तावती माने उतने में ही, उतने में ही मतलब वैयाकरणों के कुल में बिना जाए ही। अरे जब तक जाएगा तब तक तो प्रयोग कर लेगा भाई, नहीं समझे?
हम्म,
वैयाकरण को कुल में जाकर शब्द बनवा के प्रयोग करेगा, उससे पहले ही कर लेता है।
नहीं।
तावतीएव, तावतीएव मतलब उतने में ही अर्थों को उपादाय माने अर्थों को बुद्धि का विषय बना करके शब्दान प्रयुञ्जते, शब्दों का प्रयोग कर लेता है।
हम्म,
ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो यानी सिद्ध क्या हुआ इससे?
इससे सिद्ध क्या हुआ कि जो शब्द हैं वो नित्य हैं, वो कार्य पदार्थ अनित्य भाव नहीं है।
जी। नहीं।
कार्याह भाव माने अनित्य पदार्थ नहीं है। अनित्य पदार्थ जो होते हैं, उनका प्रयोग करने के लिए पहले उनके निर्वृत्ति यानी निष्पत्ति में यत्न किया जाता है। शब्द इस प्रकार के नहीं है। बात समझ में आ गई कि नहीं? अब इसके बाद आता है आपका धर्म नियमाधिकरण, के शब्दों के प्रयोग में धर्म है, क्या है तो इस चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, अगले पाठ में देख लेंगे। इस पाठ को यहीं तक रहने देते हैं। सर्वेभ्यो नमो नमः।